कपिल भाई हमारे साथ हैं और कपिल भाई ये बता रहे हैं कि भाई यहां से फैंस जाने लगे हैं। कपिल भाई, ओवर टू you.
बिल्कुल, देखिए लंका के फैन ज़ाहिर तौर पर बहुत निराश हैं। क्या सोच के आए थे, कैसा सुपर संडे होगा, धमाकेदार इतवार होगा, लेकिन वैसा कुछ हुआ नहीं। सिराज की आंधी आई और पूरी लंका की टीम उड़ गई। तो वर्ल्ड कप से पहले भारतीय टीम के लिए बहुत बड़ी जीत है। जो उम्मीदें थी 140 करोड़ की, वो और दोगुने हो जाएंगी अब वर्ल्ड कप में भारतीय टीम के लिए। और पूरा एक सही यूनिट हमको मिल गया है, एक टेम्पलेट हमने बता दिया है कि हमारी बल्लेबाजी क्या कर सकती है, हमारी गेंदबाजी क्या कर सकती है, और 11 का जो बैलेंस है वो कहीं ना कहीं पूरी तरह मिल गया है। तो वर्ल्ड कप से पहले इससे बढ़िया खबर और कोई नहीं हो सकती थी। 2018 में आखिरी बार मल्टीनेशन में हमने ट्रॉफी उठाई थी और अब 2023 में ये ट्रॉफी उठाएंगे rohit sharma. तो बहुत कमाल का दिन भारतीय टीम के लिए, बहुत सारे जवाब मिल गए, बहुत सारे हम कहेंगे कि रास्ते खुल गए हैं।
जी
कुछ श्रीलंकन फैंस हमारे साथ हैं। How are you feeling?
Feeling ऐसा है कि वो श्रीलंका वो तो मैच तो ऐसा है, मैच तो कोई भी टीम जीते ना मानता, हार जाए ना, श्रीलंका हार गया ऐसा जी, इंडिया जीत गया, अपने को दिल में कुछ नहीं है।
अरे वाह, आपको हिंदी कैसे आती है?
वो तो हिंदी बराबर आ रहा है, मैं भी बहुत अच्छा है।
क्या बात,
इसलिए मैं भी बोलता है कोई भी आदमी कुछ गड़बड़ नहीं होने का, वो इंडिया जीत गया करके अपने को कुछ प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग हार गया करके अपने को कुछ प्रॉब्लम नहीं है, एक बराबर बोलता है वही है मैच। मैच बोलेगा तो एक आदमी एक टीम हारना मानता, एक आदमी जीतना मानता, इसलिए हम लोग का श्रीलंका वाला कोई फर्क नहीं है, गड़बड़ कोई नहीं है। हम लोग का बहुत प्यार करता है, इंडिया में अपना वाला है, वही है, पूत ऐसा है, बस वही है काम।
बहुत ज़बरदस्त बात कही आपने।
कपिल भाई जबरदस्त, बिल्कुल
एक हारेगा एक जीतेगा, वो हुआ। बढ़िया करने वाली टीम जीती। कुछ और फैंस भी हमारे साथ हैं।
जबरदस्त मोटिवेशन चल रहा है।
आप बताइए, what happened to your team today?
यार।
I've got no idea. They weren't focused. They were confused. I don't know what they were thinking about. But don't worry, the World Cup's there. We'll do well in the World Cup. <laughs> Yeah, very good.
Mohammad Siraj was on fire today.
I mean, 4 wickets in an over. You can't do more than that. But I know we have to silly shots. Hands were too front ahead. But World Cup's all
Kapil भाई, Team India की 50 हो चुकी है, team India
Disappointed?
Very, but it's all about the team.
50 run पर पहुंच चुकी है। अब सिर्फ एक रन दूर है टीम इंडिया एशिया कप को अपने नाम करने से, और 6 ओवर में 50 रन टीम इंडिया बना चुकी है। ये T20 का पावर प्ले चल रहा था आकाश भाई।
हाँ, एक्चुअली मतलब ये जो श्रीलंकन टीम है, इनकी ना जर्सी पे भी एक वो T10 का कोई स्पॉन्सर है।
हाँ।
तो।
<laughs>